नमस्कार किसान भाइयों, ये जो आप सेम देख पा रहे हैं, इस सेम को कम से कम लगाए हुए सात महीने हो चुके हैं, मगर इस पर कोई ज़्यादा फूल भी नहीं आ रहा है। वो फूल के साथ साथ किसान भाइयों इस पर माल भी नहीं आ रहा है। इसकी मैं आज आपको फुल जानकारी दूंगा कि वजह क्या है, माल क्यों नहीं आ रहा है और फूल इस पर पेड़ पर ज़्यादा क्यों नहीं आ रहा। देख सकते हैं आप जगह जगह फूल आ रहा है इस टाइम। वजह क्या है इसकी आज आपको फुल जानकारी मिलेगी और कौन सी दवा मारनी है और क्या मारना है इस पर। मैं इसको देख रहा हूँ किसान भाइयों, बहुत ही कम फूल आ रहा है और इसको बहुत ही दिन हो गए हैं, छः सात महीने में तो कम से कम कुछ भी नहीं तो किसान भाइयों इस पर बहुत सेम की फरी आती, सात महीना बहुत हो गया है, मगर इसको ज़रूरत है इस टाइम सिर्फ इसको एक दवा की। अगर उस दवा को हम मार लेते हैं और जड़ में लगा देते हैं, जड़ इसकी किसान भाइयों वहाँ पर है। मैं पहले आपको जड़ दिखाने की कोशिश करूँगा क्या वजह है। ये देख सकते हैं किसान भाइयों आप, इसकी सबसे पहली कमी जो होती है किसान भाइयों, मेरे पास कोई स्टेम खुरपी दाती नहीं है, मगर मैं इससे ही बता रहा हूँ आपको। जो सब देख रहे हैं आप, जो सब सेम की जड़ें हैं, जो कभी ख़त्म ना होने वाली सेम की बेल है। हाइब्रिड, चाहे मुहासा हो, चाहे चमासा हो, चाहे गर्मी हो, साल में चारों महीनों में कोई सा भी हो सकता है, मगर ये कभी ख़त्म ना होने वाली बेल है। सबसे पहले आप इसको यूँ कर देंगे किसान भाइयों, इसको बढ़िया करके कुंड देंगे इसकी जड़ों को। उसके बाद हम आप आपको नई तरकीब से बताएंगे कि इस पे माल कैसे रोकना है। इसको आप किसान भाइयों ऐसे ही कर लें, बढ़िया करके इसकी जड़ें नज़र आनी चाहिए किसान भाइयों। जैसे जैसे नज़दीक से दिखाने की कोशिश करूँगा आपको, देख सकते हैं जी जैसे ये जड़ है इसकी, ये जड़ें आपको सब दिखा लेनी है जितनी भी हैं, और इनकी इन्हीं जड़ों को चेक करेंगे तो इनकी जड़ों से पता चल जाएगा क्या वजह है खेत में और क्या वजह नहीं है।
वजह तो किसान भाइयों इसकी जो है खुश्की है। जो खुश्की की वजह से फूल गिर रहा है, माल नहीं आ रहा है, कोई भी सेम की फली गिरो नहीं कर पा रही है, वो बेल भी गिरो नहीं कर पा रही है, पत्ता बहुत झड़ रहा है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं इधर में सेम के पत्ते बहुत पड़े हैं। वजह इसकी यही है किसान भाइयों, खुश्की है। ये खाद काफ़ी है मगर खुश्की हो गई है। खुश्की से क्या पेड़ में नमी नहीं मिल पा रही है। इसकी जड़ देखिए आप, देखिए आप कैसी हो गई है। चिपचिपापन बिल्कुल नहीं है जड़ के अंदर में, बिल्कुल गीलापन नहीं है। अगर जड़ के अंदर में थोड़ा बहुत भी गीलापन होता तो हाथ गीला होता। मैं घिस के दिखाता हूँ, देखिए किसान भाइयों सूखा ही है। अगर इतनी नमी होती जैसे कि किसान भाइयों इसको मैं घिसता हूँ, देखिए आप नमी आ चुकी है हाथ में मेरे, हाथ मेरा गीला हो चुका है जैसे कि आप देख पा रहे हैं किसान भाइयों, देखिए। और इन्हीं की सारी परेशानी दूर करने के लिए किसान भाइयों आज मैंने वीडियो बनाई है। आप लोग अगर सेम की फली की खेती कर रहे हैं, घर पे घर पे कर रहे हैं या जंगल में कर रहे हैं, कहीं पर भी कर रहे हैं आप, इसकी अगर आपको फुल जानकारी नहीं होगी तो आपको कोई लाभ नहीं मिलने वाला है। जैसे कि आप इस सेम के पेड़ को देख पा रहे हैं, इसकी पूरी जड़ें खुशक पड़ी हैं और बिल्कुल भी नमी नहीं है इस पेड़ के अंदर में। सबसे पहले हम इसको बढ़िया करके साफ़ कर लेंगे जड़ें इसकी। इसकी हम ऐसे ही सारी जड़ें निकाल लेंगे किसान भाइयों। और जड़ें निकालने के बाद पहले तो मैं आपको ऊपर की दिखाता हूँ क्या क्या करना है इसमें, कौन सी दवा लगेगी। ये देखिए किसान भाइयों बहुत ही कम माल आ रहा है, इस पर ज़्यादा माल भी नहीं आ रहा है। और फूल देख सकते हैं आप कैसे सूख रहा है और गिर रहा है फूल सूख सूख के। ये देखिए फूल पूरा सूख रहा है, कोई मतलब का नहीं हो रहा फूल का इस टाइम। इसी की आज सारी परेशानियां दूर करेंगे हम आज किसान भाइयों। पेड़ भी नहीं आ रहा है इस पर, माल भी नहीं आना चाह रहा है ज़्यादा। इसकी वजह यही है कि इसके पेड़ में खुश्की है, ज़मीन इसकी अच्छी नहीं हो रही है। जब तक इसकी जड़ों को ताकत नहीं मिलेगी तो उस पर फूल कहाँ से आएगा किसान भाइयों। और सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी किसान भाइयों आपको सर्फ की पड़ेगी। ऐसे ही किसान भाइयों आप बाल्टी ले लेंगे। इस बाल्टी के अंदर में किसान भाइयों आप पानी भरेंगे फुल।
फुल पानी भरने के बाद इसको देखिए किसान भाई आप, ये निरमा का है, जो निरमा साबुन होता है, इसको आप पानी में अच्छे तरीके से घोल लेंगे। चलिए पहले मैं आपको चल के दिखाता हूँ वहाँ पर। हम किसान भाई आ चुके हैं सेम के पेड़ के पास में और इसको आज हम बताएंगे आपको, उसकी फुल जानकारी देंगे। और देखिए किसान भाइयों, साथ में पानी भी लाया हूँ मैं, ऐसी बात इसको यहाँ अंदर डाल देंगे पानी के, देखिए, और हाथ अच्छे से साफ कर लेंगे। एक लकड़ी की सहायता से या खुरपी की सहायता से, आप किसी भी सहायता से आप इसकी जड़ बिल्कुल साफ कर लेंगे बढ़िया करके, कोई भी पत्ता नहीं रहना चाहिए, इसकी जड़ें बिल्कुल दिखनी चाहिए ऊपर ही। जो हमारा ग्रो करेगा वो फूल भी आएगा और माल आने की संभावना हमारी इसमें बढ़ जाएगी। हम इसकी जड़ें बिल्कुल साफ कर लेंगे। सेम पर फूल और अगर माल नहीं आ रहा है, ग्रो नहीं कर रही है आपकी सेम, ज़्यादा टाइम लग रहा है, फूल झड़ रहा है, फूल सूख रहा है, तो किसान भाइयों आप इसको एक बार ज़रूर इस्तेमाल करें। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ, दिखा रहा हूँ, जे इसको मैं पाँच साल से यूज करता हुआ आ रहा हूँ। जैसे जे जे खेती परेशान है किसान भाइयों सेम की, इनका बारम्बार बाबूजी कह रहे हैं कि हमारे इस पर ग्रो नहीं हो रहा है, हमारा वो नहीं हो रहा है, इसको सात आठ महीने हो गए हैं, सेम एक बार भी खाई नहीं है और चेक भी नहीं किया है, वो क्या वजह है सेम हमारी ग्रो नहीं कर रही है, पत्ता नया नहीं बन रहा है, पत्ता टूट रहा है, पत्ता झड़ रहा है। जब मैंने इसकी जांच की, जे जांच किसान भाइयों इंसान खुद ही पकड़ के कर रहा है जब भी जांच हो सकती है। आप किसी ऐप्स के चक्कर में रहेंगे तो कोई मतलब का नहीं है। आप किसी ऐप्स के बारे में कोई भी यूज ना करना किसी भी ऐप्स को। देखिए इसमें खाद भी भतेरा है, देसी खाद काफ़ी पड़ा है इसके अंदर में। और उसकी जड़ें देखिए मैंने किसान भाइयों निकाल ली हैं, देखिए आप बिल्कुल बारीकी से देखिए, इसकी जड़ें मैंने बिल्कुल साफ़ कर दी हैं जी, जहाँ से इनको नमी मिलेगी और इनमें चिपचिपापन होगा, इनमें खुश्की बिल्कुल नहीं रहेगी।
निरमा साबुन से। अगर आप इसका निरमा साबुन लगाएंगे इसमें तब, बिना निरमा साबुन के नहीं होने का है। एक दवाई आती है, वो दवाई तो कोई मतलब की नहीं है। इंग्लिश दवाइयाँ कभी इसमें ना डालें। जब भी करें आप इसमें देसी दवाई का ही इलाज करें, जो देसी दवाइयों से होती हैं खेती बाड़ियाँ। इंग्लिश दवाइयों से कुछ नहीं होता है। वो खेत को बंजर कर देती हैं, ज़मीन को, और पेड़ को भी अंदर से खोखला करती हैं। मैं इसमें निरमा साबुन का इस्तेमाल क्यों कर रहा हूँ किसान भाइयों, इससे क्या होता है, जो पेड़ के अंदर में कीड़ा मकोड़ा होता है, चींटियाँ होती हैं, कुछ भी होती हैं, वो इसके अंदर में रहने वाली नहीं है, सब मर जाएंगी। और जैसे देखिए सरफ का पानी, देखिए आप निरमा का साबुन का पानी, इसको मैं काफ़ी अच्छे तरीके से घोल लूँगा। इस पानी को जब तक गिरो नहीं होगा पानी, जैसे देख पा रहे हैं आप, इतना गिरो पानी करना है आपको, जिससे कोई चींटी भी नहीं रहेगी खेत के अंदर में आपके। वो पेड़ का जड़ भी आपको ग्रो करेगा। वो जैसे आप देख पा रहे हैं किसान भाई, उसमें दिखाऊँ नज़दीक से, देखिए आप यहाँ पर चींटी फिर रही होंगी, देखिए आप ध्यान से देख पा रहा हो आपको चलता हुआ। तो ये चींटियाँ क्या करती हैं किसान भाइयों, जड़ें जो होती हैं हमारी, इनको वो कुंडती हैं और इनको खाती रहती हैं। उससे क्या होता है, पेड़ हमारा ग्रो भी नहीं करता है, पत्ते भी नहीं बन पाते हैं नए, और टूटने की हालत में आ जाते हैं, सब पेड़ झड़ जाता है। सेम का हुआ, किसी भी चीज़ का पेड़ हुआ, किसी भी चीज़ की बेल हुई, खीरे का हुआ, तरबूजे का हुआ, आप किसी भी चीज़ में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और इसका आपको कोई भी नुकसान देखने के लिए नहीं मिलेगा, सब फ़ायदे फ़ायदे मिलेंगे। इससे दूसरी बात, खेत किसानी के जो अंदर में जड़ों के जो कीड़े मकोड़े लग जाते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखाया और दिखाने की कोशिश करूँगा नज़दीक कैमरे से, देखिए आप कितनी यहाँ पर चींटी कीड़े मकोड़े चल रहे हैं, अगर आप देख पा रहे हैं तब। तो इसको किसान भाइयों बढ़िया करके मिला देना है सरफ के पानी को आप, इसमें और कुछ नहीं डालना, सिर्फ सरफ का पानी ही डालना है और कुछ नहीं डालना। एक बात, जो निरमा साबुन है, आप भी निरमा साबुन का ही पानी यूज करें, छिड़काव करें। और अगर ज़्यादा हो गया है, आपके पत्तों पे माव लग गया है, कीड़ा मकोड़ा लग गया है, तो उसकी वीडियो मैं आपके लिए अलग बनाऊंगा, उसमें कौन सी दवा लगती है और किस टाइम लगानी चाहिए। और किसान भाइयों, आज तो मैं इसी के लिए आपके लिए लाया हूँ, पत्ता झड़ना, सेम की कमजोरी छाना, पेड़ में ग्रो नहीं होना, पेड़ पर सेम नहीं रुकना और फूल नहीं आना, इसकी सिर्फ वजह होती है पेड़ की खुश्की और कुछ वजह नहीं होती है। पेड़ को जब तक अच्छे तरीके से नहीं मिलेगा किसान भाइयों, जड़ें उसकी मजबूत नहीं होंगी, तरावट नहीं रहेगी, तो पेड़ ग्रो करने का नहीं है और पेड़ पर फूल भी रुकने का नहीं है, सब टूट जाएगा। आप चाहे ऊपर से कितनी भी दवाई मार दें, कोई मतलब का नहीं रहेगा। जब तक जड़ से ही जड़ से ही अच्छा नहीं होगा तो कैसे आपको वो मिल सकता है। देखिए आप इसमें छिड़क रहा हूँ मैं, देखिए आप जड़ देखिए दिख रही है आपको किसान भाइयों, जड़ आप देख पा रहे होंगे इस टाइम। देखिए आप इसको मैं बाल्टी को पूरे को उलट दूँगा यहाँ पर दोस्तों, पूरा ही गीला कर दूंगा जहाँ जहाँ इसका सेम का पेड़ है। आप भी ऐसे ही कर दें किसान भाइयों। और इसको मैं दिखाऊँगा आपको, देखिए किसान भाइयों बिल्कुल जड़ साफ कर दी और मैंने पानी डाला है इसमें। देख सकते हैं इसके पानी से कैसे कीड़े मकोड़े भाग रहे हैं दूर को। और अब तुम देखना इसको किसान भाइयों, पाँच दिन के अंदर अंदर देखना आप, पाँच दिन के अंदर अंदर इस पेड़ पे आपको दिखाऊंगा किसान भाइयों कितनी सेम की फरी आती है और कितना फूल रुकता है इस पर, पत्ता कैसे ग्रो करता है। ये देखिए किसान भाइयों, पाँच दिन के बाद देखिए आप, और इनके पत्ते देखिए किसान भाइयों आप कितना स्वस्थ हो रहे हैं। देखिए पत्ते आप बिल्कुल हरियाली छा रही है। देखिए आप फूल आपसे मुझे दिखा सकते हैं आप, कहीं से फूल गिर रहा है इसमें, देखिए आप देख सकते हैं आप बिल्कुल नया फूल हो गया है। और माल भी देखिए इस पर आने लगा है, अब गिरो करने लगी है फरी हमारी। देखिए जे इसको हफ्ते में आप एक बार ज़रूर डालें पानी को ठंड के मौसम में, देख सकते हैं आप। देखिए किसान भाइयों, देखिए आप, और दिखाने की कोशिश करूँगा। देखिए किसान भाइयों, देखिए वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। जिनका पेड़ ग्रो नहीं कर रहा है, जिनके पेड़ पर सेम नहीं आ रही है, सेम सेमा कुछ भी हो सकता है आपकी, चाहे देसी हो, चाहे बिलाती हो, चाहे हाइब्रिड हो, और कभी ना ख़त्म करने वाली सेम हो। अगर आपका पत्ता भी ग्रो नहीं कर रहा, पत्ता सूख रहा, फूल झड़ रहा है, टूट रहा है, सारी बीमारियों का एक इलाज है जो मैंने आपको दिखाया, सर्फ का पानी, यानी किसान भाइयों साबुन का पानी, निरमा साबुन का पानी, उसको आप ऐसे ही डालना है जैसे कि मैंने डाला है। जी देखिए आप इधर में भी काफ़ी फूल बन गया है और सेम भी अच्छी आ रही है इधर में, सेम आने लगी हैं। ऊपर देख सकते हैं आप, ऊपर भी आपको सेम नज़र आ रही हो तो देखिए किसान भाई, ऊपर देखिए आप इसको देखिए इस साइड में सब देख सकते हैं आप, ये देखिए। और किसान भाई आप जो कीड़ों को देख पा रहे हैं, चेंटे को देखिए नीचे भागा है जे, जो देखिए टहल रहे हैं जे, इसका इलाज मैं बहुत जल्दी ला रहा हूँ और बिल्कुल खेती बाड़ी का इलाज ला रहा हूँ। वो आपका एक रुपया लगने नहीं दूंगा और आपकी सारी बीमारी खेती की दूर हो जाएंगी। जे महुआ हुआ होता, कीड़े मकोड़े होते हैं सेम की फरी पे जो चपके जो होंगे किसान भाइयों, जाओ गिरो को नहीं देते हैं। इसकी वीडियो बहुत जल्दी ला रहा हूँ। इस पर कौन सी दवा मारनी है, घरेलू दवा मारनी है, कोई ज़्यादा नुक्ता भी नहीं बनेगा इस पर, ज़्यादा महंगा भी नहीं लगेगा आपका, मात्र दो दो सौ दो सौ रुपये में आपका जुगाड़ हो जाएगा। वो आपका पेड़ भी ग्रो करेगा जैसे कि आप देख कर रहे हैं। चार पाँच दिन के बाद अब आपको दिखाता हूँ मैं दस दिन के बाद इस पर कितनी सेम की फरी आती हैं। और वीडियो शेयर ज़रूर करना, जो कोई भी देख रहा है वीडियो अच्छी लगी हो तब। नमस्कार।